आज का पज्जान आज माग कृष्ण पक्ष की शष्ठी तिथी और शुक्रुवार का दिन है। शष्ठी तिथी आज शाम 6 बचकर 17 मिनट तक रहीगी। आज दोपहर 12 बचकर 46 मिनट तक शोभन योग रहीगा। साथ ही आज शाम 4 बचकर 36 मिनट से अगले दिन शाम 6 बचकर 14 मिनट तक रव्योग रहीगा। आज शाम 4 बचकर 36 मिनट तक उत्तरा फालगुनी नक्षत्र रहीगा। उसके बाद हस्त नक्षत्र लग जाएगा। इसके अलावा आज पाताल लोग की भद्रा है। शुब मुहूर्थ शश्ठी तिथी आज शाम 6 बचकर 17 मिनट तक रहीगी। शोभन योग आज दोपहर 12 बचकर 46 मिनट तक रहीगा। रव्योग आज शाम 4 बचकर 36 मिनट से अगले दिन शाम 6 बचकर 14 मिनट तक रहीगा। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा आज शाम 4 बचकर 36 मिनट तक रहीगा। सूरियोद्य सूरियास्त का समय, आज सूरियोद्य सुबह 7 बचकर 14 मिनट पर होगा तथा सूरियास्त शाम 5 बचकर 44 मिनट पर होगा। आज का राशिफल लाब दे सकता है व्रिश राशी आज का दिन आपके भौतिक सुखों में व्रिधी का दिन रहेगा आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा ससुराल पक्ष से भी आपको मान सम्मान वधन लाब दोनों मिलता दिख रहा है इसलिए यदि ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से आपका क रही समस्याओं को अपने किसी सीनियर्स की मदद से दूर करने में सफल रहेंगे। मिथुन राशी आज नौकरी में अपने कुछ साथियों से भी तनाव मिल सकता है, क्योंकि आज कार्यक्षेत्र में आपको कोई ऐसा कार्य सौपा जा सकता है, जिसमें आपको अपने साथियों के साथ की आवशक्ता होगी, लेकिन उनका साथ ना मिलने के कारण वह कार्य लंबे समय के लिए लटक सकता है, जिससे परेशान भी रहेंगे। आपको किसी भी कार्य को सैयम से करना होगा, तभी आपस उसमें सफलता हासिल कर पाएंगे। जैसे कोई सूचना सुनने को मिल सकती है, लेकिन आपको किसी विशेश कारण से तनाव भी हो सकता है, इसलिए आपको सयम बरतने की आवशक्ता है, तनाव अत्वा गुस्से से आज किसी भी निर्णय को ना ले, आज संतान के विवा में आ रही किसी समस्या को दूर करने के लि परिवार के सदस्यों से नहीं मिलवाया है, तो वहां मिलवा सकते हैं, आज आपको हर मामले में परिवार के सदस्यों का भरपूर साथ मिलेगा, लेकिन कोई सदस्य ऐसा हो सकता है, जो आपकी किसी बात को बुरा मान जाए, इसलिए आज आपक किसी के भी मामले में बोलने स पहले सोच विचार अवश्य करना होगा. आज आपके संपत्ति में भी इजाफा होता दिख रहा है. कन्या राशी आज का दिन आपके स्वास्थे के लिए कुछ नरम गरम रह सकता है. आज आपके मन में एक अज्याद भै बना रहेगा, जो व्यर्थ होगा. आज आपको किसी को भी धन उधार देने से पहले सला मश्वरा अवश्य करना होगा, नहीं तो आपका धन दूप सकता है आज आप अपने किसी लंबे समय से रुके हुए कार्य को पूरा करने के लिए अपने भाईयों से मदद मांग सकती है जीवन साथी से भी यदि कोई नोक जोक चल रही थी, तो वहाँ आज सुलच सकती है तुला राशी आज का दिन आपके पारिवारिक प्रतिष्ठा में व्रिद्धी का दिन रहीगा रोजगार की दिशा में जो लोग लंबे समय से प्रयास कर रही है या किसी पुराने नौकरी को छोड़कर दूसरे की तलाश में है उनको आज कुछ बहतर अवसर हाथ लग सकते हैं लेकिन उनको उन्हें पहचाना होगा और उन पर अमल करना होगा तभी आप लाब उठा सकेंगे दामपत्य जीवन सुख्मय रहेगा आज आप अपने साथी के लिए भी कोई उपहार या सम्मान लेकर आ सकते हैं व्रिश्चिक राशी आज आपका मन थोड़ा परेशान रहेगा आपके मन में कुछ व्यर्थ की उलजन ही रहेगी जिनके कारण आप अपने कार्यक्षेत्र की ओर भी ध्यान नहीं देंगे और अपने कुछ महत्वपूर्ण कामों को भी आगे के लिए टाल सकते हैं लेकिन आपको ऐसा करने से पहले ध्यान देना होगा कि इसमें आपका कोई कानूनी कार्य ना हो आज आप जीवन साथी की तरक्की देखकर प्रसन होंगे लेकिन यदि भाईयों से कोई विरोध है तो उसमें सुधार हो सकता है धनु राशी आज का दिन आपके रचनात्मक कार्य में प्रदती का दिन रहेगा संतान के दायत वो पूरा होने से आपका मन प्रसन रहेगा लेकिन प्रेम जीवन जी रहे लोगों को आज अपने प्रिय से कोई खुश खबरी सुनने को मिल सकती है आज यदि आप किसी मकान अथवा वाहन संबंधी किसी को बेचने का मन बना रही है तो उसके चल वा अचल पहलूँ को स्वाधीनता से जांच ले नहीं तो बाद में आपको पच्टाना पड़ सकता है मकर राशी आज आपको शासन सत्ता का भी भरपूर सहयोग मिलता दिख रहा है जो लोग राजनीती की दिशा में लंबे समय से प्रयास कर रही है उनको आज कोई ऐसा अवसर मिल सकता है जिसके कारण उनके लंबे समय से चल रहे प्रयास सफल होंगे लेकिन संतान पक्ष की ओर से आपको कोई खुश खबरी सुनने को मिल सकती है उनको आज कोई नई नौकरी अत्वा वेतन व्रिद्धी जैसी सूचना प्राप्थ हो सकती है कुम्ब राशी आज का दिन आपके व्यवसाय के मामलों में प्रगती का दिन रहेगा आज शासन वसत्ता का भी आपको भरपूर लाब मिलता दिख रहा है कुछ सरकारी क्षेत्रों से भी आज आपको लाब के आसार मिल रही है लेकिन आज आज आपको अपने घर अत्वा कार्यक्षेत्र दोनों ही जगा अपनी वाणी की मधुरता को नहीं खोना है यदि आपने ऐसा किया तो यहाँ आपका कोई वाद विवाद भी करवा सकती है उसमें भी आपको आज चुप रहना ही बहतर रहेगा मीन राशी आज का दिन आपकी आर्थिक स्थिती को मजबूत करने के लिए रहेगा आज आप कुछ रचनात्मक कार्य में भी भाग लेंगे आज आपको आपका लंबे समय से रुका हुआ धन प्राप्थ होने से आपका मन प्रसन रहेगा जिसके कारण आप अपने व अपने परिवार के सदस्य के महत्वकाक्षाओं की पूर्ती करने में भी सफल रहेंगे विद्यार्थियों को भी शिक्षा में आशाती सफलता मिलती दिख रही है